लोगों को ना सबसे ज्यादा अगर भार पड़ता है तो पढ़ने में ही पड़ता है, खास करके student को, विद्यार्थी को। यहां तो अगर आपके पास नॉलेज है तो परीक्षा दीजिए और जाइए नौकरी करिए। बहुत सारे बच्चे ना जब पढ़ाई करते हैं तो कहते हैं कि सर ये परीक्षा में आएगा जो आप बता रहे हैं। टीचर्स भी हैं तो हम बार बार यही बात कहते हैं कि शिक्षा का उद्देश्य सिर्फ परीक्षा पास करना नहीं होना चाहिए। शिक्षित होने के लिए हम संघर्ष क्यों करते हैं? आप लोग देखते होंगे कि बच्चा सब काम कर लेगा, एक एक लड़के को ना सब कुछ करने में मन लगता है, वो कहेगा कि हमको आठ घंटा ड्यूटी ले लो, बहुत हार्ड काम दे दो, खेत में काम करवा लो, लेकिन पढ़ाई मत करवाओ। लोगों को ना सबसे ज्यादा अगर भार पड़ता है तो पढ़ने में ही पड़ता है, खास करके student को, विद्यार्थी को सबसे ज्यादा भार पड़ता है उन लोगों को पढ़ने में। पता नहीं पढ़ाई से उन लोगों को क्या डर है। शिक्षित होने के लिए हम संघर्ष करते रहते हैं। आप लोग जैसा मानते हैं कि शिक्षा का कार्य है कि बस हम पास कर जाएं, परीक्षा पास कर जाएं और किसी कंपनी में हमारा नौकरी लग जाए। आप लोग आईआईटी करते हैं, ठीक है ना, कहते हैं कि भाई आईआईटी करेंगे, क्यों? क्योंकि बढ़िया कंपनी में जाना है। तो क्या शिक्षा का मतलब सिर्फ यही है कि पढ़ाई करना है, परीक्षा पास करना है और कंपनी में चले जाना है? क्या परीक्षा का मतलब यह, क्या शिक्षा का मतलब सिर्फ यही है? अथवा शिक्षा का कार्य कि वह हमें बचपन में ही जीवन की संपूर्ण प्रक्रिया समझाने में मदद करे, कुछ उद्योग करना और अपनी जीविका कमाना जरूरी है। गांधी जी भी यही बात बोले थे कि शिक्षा का मतलब सिर्फ किताबी कीड़ा नहीं बनना है, शिक्षा का मतलब यह होना चाहिए कि जिस दिन से बच्चा पढ़ना शुरू किया उस दिन से ही वो कुछ ऐसा प्रैक्टिकल करे जो कि उसके लिए जरूरी हो, ठीक है ना, जो कि उसके लिए जरूरी हो। अच्छा आप बताइए, आज हमारा देश भारत इतना पीछे जा रहा है, जबकि भाई अगर जापान की बात करें, चाइना की बात करें, तो वो देश बहुत आगे जा रहा है टेक्नोलॉजी में, खास करके भाई बहुत आगे जा रहा है, ठीक है ना। आपको बता देते हैं, हम कुछ दिन पहले एक video देख रहे थे, चाइना का video था, driverless car. Driverless car, driver नहीं है फिर भी कार रोड पर धड़ल्ले से दौड़ रही है, और ना तो एक्सीडेंट का डर ना कुछ का डर। भाई ड्राइवर चलाएगा तो एक्सीडेंट भी करा देगा, लेकिन वो कार कभी एक्सीडेंट नहीं होगा। वो एकदम स्पेस मेंटेन करके रखेगा, चाहे आगे से कोई आ रहा हो चाहे पीछे से कोई आ रहा हो, वो अपना, वो अपने आप को बचा लेगा। तो ये चाइना का टेक्नोलॉजी पता नहीं कहां से कहां बढ़ गया है। क्यों भाई? वहां लोग किताबी कीड़ा नहीं बनते हैं, बचपन से ही लोगों को टेक्नोलॉजी वाला ज्ञान दिया जाता है, बचपन से ही लोगों को सिखाया जाता है कि देखो भाई तुम किस तरीके से डेवलप कर सकते हो, ये नहीं कि तुम किस तरीके से परीक्षा पास कर सकते हो।
भारत में शिक्षा का मतलब परीक्षा पास करना है, ठीक है ना। माता पिता तब तक डांटते हैं जब तक आप परीक्षा में पास नहीं कर जाते हो। अगर आप उस पढ़ाई के बदौलत कुछ कमाना शुरू कर दोगे ना, पिताजी डांट देंगे, बोलेंगे कि नहीं पहले पढ़ लो, ये डिग्री ले लो, ये डिग्री ले लो, ये डिग्री ले लो, तब काम करना। आदमी का आधा जीवन, भारत की बात कर रहे हैं हम, भारत में आदमी का आधा जीवन जो है ना वो पढ़ते पढ़ते निकल जाता है, पढ़ते पढ़ते पूरा जीवन निकल जाता है। आप लोग देखते होंगे कि हर एक आदमी का नौकरी कम से कम 25 साल 30 साल की उम्र में लगता है। 30 साल निकल गया मतलब आधा जीवन तो आपका निकल गया। आधा जीवन व्यक्ति का ना पढ़ते पढ़ते निकल जाता है। आप मुश्किल से 10-20 साल नौकरी कर पाते हैं, और उसमें भी नौकरी कैसा, नौकर वाला। नौकरी कैसा, नौकर वाला, जिसमें कि आप डेली कंपनी जाएंगे, कंपनी आएंगे, सुबह 10 बजा बैग उठाए ऑफिस चल गए, सुबह शाम का 5 बजा घर आ गए। डेली का ये रूटीन है, इसी में आपका जीवन पार कर जाता है। यहां पर क्या है ना कि बहुत ज्यादा टैलेंटेड लोग अगर हैं तो उनको चपरासी में नौकरी लगेगा। बहुत दिन रात मेहनत किए तो ग्रुप डी में आपको खटाया जाएगा। ग्रुप डी के लिए, group D, railway group D में नौकरी करने के लिए हजारों लाखों की संख्या में लोग यहां फॉर्म भर रहे हैं। टैलेंटेड लोग ग्रुप डी में काम कर रहे हैं। भाई उनके टैलेंट का अगर सही उपयोग भारत सरकार करती तो शायद वो कोई बड़ा काम कर सकता था, लेकिन नहीं। यहां तो अगर आपके पास नॉलेज है तो परीक्षा दीजिए और जाइए नौकरी करिए, ठीक है ना। उसका यूज आपको दिमाग चलाना ही नहीं है, ठीक है ना। हाँ, हम हम चाहे टीचर्स हैं, हम चाहे विद्यार्थी हैं, हम टीचर्स भी हैं तो हम बार बार यही बात कहते हैं कि शिक्षा का उद्देश्य सिर्फ परीक्षा पास करना नहीं होना चाहिए। बहुत सारे बच्चे ना जब पढ़ाई करते हैं तो कहते हैं कि सर ये परीक्षा में आएगा जो आप बता रहे हैं। बहुत सारे बच्चों का हम कमेंट पढ़ते हैं कि सर जो आप बता रहे हैं वो परीक्षा में आएगा। अरे अगर नहीं आएगा तो नॉलेज के लिए भी तो कुछ सीखा जाता है ना भाई। तो यहां पर जे कृष्णमूर्ति यही कह रहे हैं, जे कृष्णमूर्ति यही कह रहे हैं कि परीक्षा पास करना सिर्फ हमारा शिक्षा का उद्देश्य नहीं होना चाहिए, हमारा शिक्षा का उद्देश्य यह भी है कि जीवन में कुछ बढ़िया करें, ठीक है ना।